2019 के अंदर आईपीएल के मैच को 18.6 मिलियन लोगों ने बैठकर एक साथ देखा, जिसकी वजह से हॉटस्टार ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। उसी साल उन्होंने अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया जब इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल मैच को 25.3 मिलियन लोगों ने बैठकर एक साथ देखा, कॉन्करेंटली देखा। हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी एंड welcome to Apna College. आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि हॉटस्टार, यूट्यूब, फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म्स लाइव स्ट्रीम कैसे करते हैं, या फिर हमारे प्राइम वीडियो हो गया या नेटफ्लिक्स हो गया, ऐसे प्लेटफॉर्म्स वीडियो स्ट्रीम कैसे करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर बहुत एक्सटेंसिवली हम ऑनलाइन स्ट्रीमिंग को कवर कर रहे होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए ना हमें शुरू से programming या कोडिंग आनी जरूरी है और टेक्नोलॉजी की हमें बहुत ज्यादा नॉलेज हो ये भी जरूरी नहीं है। इस वीडियो को देखकर कोई भी बिगिनर समझ सकता है कि हमारी स्ट्रीमिंग काम कैसे करती है। ये जो स्ट्रीमिंग का प्रोसेस होता है ये एक फोर स्टेप प्रोसेस होता है। सबसे पहले हम इन चारों स्टेप्स को बहुत ओवरव्यू में बहुत अच्छे से बहुत आसानी से कवर कर रहे होंगे। उसके बाद हर एक स्टेप को हम डिटेल में कवर कर रहे होंगे। शुरुआत होती है इन चारों स्टेप्स की एक कैमरा और एक माइक के साथ। जब भी कुछ भी रिकॉर्ड होता है वो यूजुअली एक कैमरा के साथ रिकॉर्ड होता है। जैसे स्टूडियो के अंदर अगर मेरी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो वो इस कैमरा से हो रही है। अगर आईपीएल का मैच रिकॉर्ड होता है तो आपने देखा होगा ग्राउंड पे बहुत सारे कैमराज होते हैं, साथ के साथ आपके माइक्स भी होते हैं। अब ये जो कैमरा जो भी वीडियो रिकॉर्ड करता है उसको ये वीडियो फाइल में स्टोर कर लेता है और इस माइक से जैसे अभी आवाज रिकॉर्ड हो रही है तो माइक जो भी आवाज रिकॉर्ड करता है वो एक ऑडियो फाइल में स्टोर कर लेता है। ये जो फाइल्स होती हैं फिर हमारे पर्सनल कंप्यूटर या हमारे लैपटॉप के पास जाती हैं। तो आईपीएल के जो ग्राउंड्स होते हैं, स्टेडियम्स, उनके अंदर भी बड़े-बड़े कमरे होते हैं जो सिर्फ एक एडिटिंग टीम के पास होते हैं, जिसमें सबसे पहले जो भी चीजें कैप्चर हो रही है ऑडियो और वीडियो फाइल वो कंप्यूटर्स के अंदर जाती है। कंप्यूटर्स के अंदर एक सॉफ्टवेयर एनकोडर नाम की चीज होती है जो इन फाइल्स को प्रोसेस करती है। जैसे हमारे फोन के अंदर बहुत सारी ऐप्स होती हैं, वैसे ही लैपटॉप के अंदर या कंप्यूटर के अंदर हमारे सॉफ्टवेयर होते हैं। एक सॉफ्टवेयर एनकोडर क्या करता है, आपकी वीडियो फाइल लेता है और आपकी ऑडियो फाइल लेता है और उसका एक सिंगल पैकेज बना देता है। इस पैकेज को आपने अगर एम पी फोर का नाम सुना होगा तो डॉट एम पी फोर कुछ नहीं है, एक पैकेज ही है, एक कंटेनर है जिसके अंदर आपकी वीडियो फाइल भी होती है और ऑडियो फाइल भी होती है। ऐसे ही आपने एम ओ वी फॉर्मेट का नाम सुना होगा, तो ये बेसिकली आपकी ऑडियो एंड वीडियो फाइल के पैकेजेस हैं जिनको सॉफ्टवेयर एनकोडर आगे हमारे मीडिया सर्वर्स को दे देता है। सर्वर क्या होते हैं, हमने क्लाउड के ऊपर एक कंप्यूटर है जिसको रेंट पे ले लिया है, जिसको हम इंटरनेट के थ्रू एक्सेस करते हैं। जैसे हम अपने कंप्यूटर से कुछ भी काम करा सकते हैं, वैसे क्लाउड के ऊपर जो सर्वर है वो भी एक कंप्यूटर है बड़ा सा, जिससे हम कुछ भी काम करवा सकते हैं। अब इस सर्वर का काम होता है कि आपके सिंगल फाइल को बहुत सारे मल्टीपल फॉर्मेट्स में, मल्टीपल रेजोल्यूशंस में कन्वर्ट करना। जैसे आपने अगर ये सिंगल पैकेज इसको दिया तो ये इसे बहुत अलग-अलग पैकेजेस की फॉर्म में कन्वर्ट करके आपको दे देगा।
एक पैकेज ऐसा हो सकता है जो शायद उस व्यक्ति के पास पहुंचे जो किसी गांव में बैठा है, जिसके पास बहुत स्लो इंटरनेट है, तो उनके पास हल्की सी लो क्वालिटी वाली वीडियो पहुंचेगी। एक पैकेज उनके पास जा सकता है जो बहुत शहर में बैठे हैं और जिनके पास हाई स्पीड वाईफाई है या जो किसी ऑफिस के अंदर काम कर रहे हैं, तो उनके पास हल्की सी हाई क्वालिटी वाली वीडियो जाएगी। तो अलग-अलग क्वालिटी के हिसाब से, अलग-अलग फॉर्मेट्स के हिसाब से सर्वर हमारी डिफरेंट पैकेजेस तैयार करता है। फिर क्या होता है, ये सारे के सारे पैकेजेस हम तक पहुंचने से पहले एक सीडीएन के थ्रू जाते हैं। सीडीएन होता है हमारा content delivery network. Content delivery network का काम होता है कि बहुत ही मिनिमम लैग के साथ हमारे पास एक वीडियो पहुंचाना। जैसे मान लीजिए आपका आईपीएल का मैच इंडिया के अंदर है और कोई लंदन में बैठा हुआ व्यक्ति उसको देखना चाह रहा है, प्लस एक मुंबई में बैठा हुआ व्यक्ति उसको देखना चाह रहा है। अगर यूके से कोई रिक्वेस्ट करेगा उस मैच के लिए तो उनके पास लाइव स्ट्रीम बाद में पहुंचेगी और मुंबई से कोई रिक्वेस्ट करेगा तो उनके पास पहले पहुंचेगी। अब दोनों ही लोगों को सेम टाइम पे हमें दिखानी है अगर, या फिर लैग उनका डिक्रीज करना है, तो उसके लिए क्या किया जाता है, उसके लिए आप एक नेटवर्क बनाते हैं जिसमें छोटे छोटे कंप्यूटर्स आप पास में लगाते हैं इस सर्वर के। तो अगर कोई यूएस में भी बैठा होगा तो यहां पर उनके पास भी एक छोटा सर्वर होगा। तो इस तरीके का एक नेटवर्क बन जाता है सर्वर्स का। तो इस सर्वर्स में इनको हम नोड कहते हैं। तो मुंबई वाले के पास पहले मुंबई की नोड में हमारी वीडियो आएगी, उसके बाद हमारे पास आएगी। अगर लंदन पहुंचानी है तो पहले लंदन वाली नोड में, मतलब लंदन वाले कंप्यूटर के पास वीडियो जाएगी, फिर हमारे डिवाइस में जाएगी। इसकी वजह से जो लैग होता है, मतलब जो स्पीड होती है वीडियो की या बफरिंग होती है, वैसी चीजें अकर नहीं करती। तो कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क का काम होता है बहुत एफिशिएंटली हमारी वीडियो को सब तक पहुंचाना। तो ये वीडियो स्ट्रीम हो जाती है सीडीएन के थ्रू और डायरेक्टली आ जाती है हमारे प्लेयर पर। अब ये प्लेयर क्या होता है, यूट्यूब के ऊपर जिस तरीके से हम वीडियो देख रहे हैं, जहां हमें नीचे ऑप्शंस मिल रहे हैं कि वीडियो की स्पीड बढ़ानी है, लैंग्वेज चेंज करनी है, तो उस तरीके के जो सिस्टम है हमारे लैपटॉप के ऊपर या हमारे फ़ोन के ऊपर, उसको प्लेयर कहते हैं। हमारा प्लेयर यूट्यूब का भी हो सकता है, फेसबुक का भी हो सकता है, हॉटस्टार पर भी हो सकता है, हमारा नेटफ्लिक्स पर भी हो सकता है या प्राइम पर भी हो सकता है। तो ये पूरा का पूरा फोर स्टेप प्रोसेस होता है जिससे हमारी वीडियो कैमरा और माइक से लेकर हमारे प्लेयर तक, हमारे फोन तक, हमारे लैपटॉप तक हमारे पास पहुंचती है। अब इसके एक एक स्टेप को हम डिटेल में एनालाइज करें तो इसका सबसे पहला स्टेप होगा कि जब कैमरा और माइक से हमारी ऑडियो फाइल निकलती है और वो हमारे सॉफ्टवेयर एनकोडर तक जाती है। अब एक पीसी या एक लैपटॉप के पास कैप्चर डिवाइस होना चाहिए हमारी फाइल्स को कैप्चर करने के लिए। और ये जो एनकोडर्स होते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं और इनको पब्लिशर भी कहा जाता है। सबसे मोस्ट कॉमनली यूज जो एनकोडर्स होते हैं वो हमारे सॉफ्टवेयर एनकोडर्स होते हैं। जैसे आपने मार्केट में बहुत सारे ब्रांड सुने होंगे, OBS, XSplit, Camtasia, Vimeo नाम के। इनमें से सबसे कॉमनली यूज्ड OBS है जो एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। अब ओपन सोर्स क्या होता है उसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उसको जाकर हम देख सकते हैं। OBS software दिखता कैसा है? OBS कुछ ऐसा दिखता है जैसे यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो को लाइव स्ट्रीम करने की कोशिश की है।
यहाँ पर मेरा वीडियो कैप्चर डिवाइस है, यहाँ पर मेरा ऑडियो कैप्चर डिवाइस है। मैं अपनी वीडियो को स्ट्रीम भी कर सकती हूँ, रिकॉर्ड भी कर सकती हूँ, वर्चुअल कैमरा भी चला सकती हूँ, बहुत सारी सेटिंग्स भी होती हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा एनकोडर दिख रहा होता है जिसके अंदर हमारी वीडियो एंड ऑडियो फाइल्स जाती हैं। अभी जो video and audio files encoder के पास जाती हैं, इनको एनकोडर फिर अब आगे भेजता है, जिसमें आ जाता है हमारा स्टेप टू। स्टेप टू होता है कि एनकोडर इन फाइल्स को सर्वर तक भेजता है और जो प्रोटोकॉल वो यूज करता है उसका नाम होता है आरटीएमपी। प्रोटोकॉल क्या होता है? जब भी हमें डेटा एक जगह से दूसरी जगह भेजना होता है तो उसको भेजने का जो तरीका होता है उसको हम प्रोटोकॉल कह देते हैं। तो RTMP real time messaging protocol है जिसके थ्रू हम अपनी ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स को एक सर्वर तक भेजते हैं। आरटीएमपी को लाइव के अंदर जब भी आपको एचडी वीडियो स्ट्रीम करनी होती है ना, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये जो प्रोटोकॉल है इससे बहुत लो लेटेंसी हमारे पास आती है। लेटेंसी होती है हमारा डिले, मतलब बहुत फास्ट हमारे पास फाइल्स पहुंच रही होंगी, इसीलिए हम आरटीएमपी को यूज करते हैं। अब हमारा जो क्लाउड होता है उसके पास ऐसा नहीं है कि एक ही सर्वर है, उसके पास बहुत सारे सर्वर्स हैं, इसीलिए सॉफ्टवेयर एनकोडर को पता होना चाहिए कि कौन से सर्वर के पास फाइल जाए। तो सॉफ्टवेयर एनकोडर के अंदर हमें कुछ कुछ चीजें डिफाइन करनी पड़ती हैं, जैसे ओबीएस के अंदर से अगर हमें फाइल भेजनी है तो हमें सर्वर का नाम बताना पड़ेगा, उसकी स्ट्रीम की बतानी पड़ेगी, उसका यूजर नेम और पासवर्ड हमें बताना पड़ेगा। जब ये सारी डिटेल्स हम बता देंगे ओबीएस की सेटिंग्स के अंदर, तभी हम सही सर्वर तक पहुंच जाएंगे। जैसे यहाँ पे जो सर्वर तक हम पहुंच रहे हैं वो एडब्ल्यूएस यानी अमेजॉन का सर्वर है, तो अमेजॉन पे हमने कोई सर्वर बनाया हुआ है, उसके पास हम अपनी ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स को भेज रहे हैं। जैसे ही ये फाइल सर्वर के पास पहुंचती है, सर्वर क्या करता है, एबीआर नाम की एक चीज करता है। एबीआर होता है एडेप्टिव बिटरेट स्ट्रीमिंग। आपने यूट्यूब के प्लेयर के ऊपर देखा होगा कि बहुत सारे क्वालिटी के ऑप्शंस आते हैं। आप 144p भी सेट कर सकते हैं जब हमारा वाईफाई डाउन होता है, बारिश आई होती है और जब हम सिर्फ जियो के इंटरनेट या एयरटेल के इंटरनेट पर काम कर रहे होते हैं। लेकिन अगर वाईफाई एकदम से चल जाए तो उसके बाद हम एचडी में भी स्ट्रीम कर सकते हैं, तो हम रेजोल्यूशन 1080p पे भी चेंज कर सकते हैं। तो एक्चुअली होता क्या है, सर्वर के पास जो पैकेज आया है जिसके अंदर audio file and video file है, उसको वो अलग अलग रेजोल्यूशंस में कन्वर्ट करके मल्टीपल फाइल्स बनाता है। एक फाइल पैकेज मान लीजिए 144p का हो गया, एक हमारा 480p का हो गया, एक हमारा 720p का हो गया, एक हमारा 1080p का हो गया, which is in HD video. अब यहाँ पर अगर हम अपना फोन लेकर बैठे हैं तो हमारा अगर इंटरनेट बहुत स्लो चल रहा है तो हम क्या करेंगे, हमारा सर्वर हमें 144p, 144p वाली लो रेजोल्यूशन की लो क्वालिटी की फाइल रिटर्न करेगा। लेकिन अगर हम हाई स्पीड वाईफाई पर बैठे हैं तो फिर हमें एक एचडी वीडियो मिल रही होगी, या आजकल 4K का भी ऑप्शन आता है तो 4K मतलब अल्ट्रा एचडी वीडियो हम स्ट्रीम कर पाएंगे अपने फोन के ऊपर। तो ये काम हमें खुद से जरूरी नहीं है सेटिंग चेंज करनी पड़े, ये काम ऑटोमेटिक हो जाता है, ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगा डिवाइस में हमारा इंटरनेट स्लो चल रहा है या फास्ट चल रहा है, उस हिसाब से रेजोल्यूशन हमें मिल जाएगा। इसी को हम अडेप्टिव बिटरेट स्ट्रीमिंग कहते हैं। इसके अलावा रेजोल्यूशंस के अलावा हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स में अपनी वीडियो भेज सकते हैं।
सबसे मोस्ट कॉमनली यूज जो फॉर्मेट होता है वीडियोस भेजने के लिए, जिससे सर्वर सीडीएन को वीडियोस भेजता है, वो होता है HLS. HLS is HTTP live streaming. HLS Apple का फॉर्मेट है जो उन्होंने 2009 में बनाया था और ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड फॉर्मेट है जब भी हम प्लेबैक्स की बात करते हैं। इसको नेटफ्लिक्स भी यूज करता है, इसको यूट्यूब भी यूज करता है, इसको गूगल भी यूज करता है। प्लेबैक्स का मतलब होता है कि जब भी अगर आईपीएल का मैच मान लीजिए हमने लेट देखना शुरू किया तो हम आधा घंटा पहले जाकर देख सकते हैं कि स्कोर क्या था, जब दूसरी टीम हमारा बैटिंग कर रही थी या बॉलिंग कर रही थी तो उस टाइम पे स्कोर क्या था। तो जब लाइव स्ट्रीम्स में हम पीछे जाते हैं और पीछे वाली वीडियो भी हमें दिख जाती है, उसको प्लेबैक कहते हैं। अगर प्लेबैक्स हमें कर रहे हैं तो उसके लिए एचएलएस बहुत ज़्यादा यूज होता है, तो हम इस फॉर्मेट में अपनी वीडियो को कन्वर्ट करते हैं। इसके अलावा आरटीएमपी का भी एक अपना फॉर्मेट होता है, डैश भी एक पॉपुलर फॉर्मेट है जिसमें वीडियो को कन्वर्ट किया जा सकता है। तो हमारी वीडियो फिर पहुंचती है हमारे सीडीएन के पास। सीडीएन को हमने ऑलरेडी देख लिया है। सीडीएन क्या है, हमारे क्लाउड के ऊपर बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं, इनको हम नोड्स भी कह सकते हैं या इनको हम एज सर्वर्स भी कह सकते हैं। तो कुछ ऐसा सिनारियो बन रहा होगा कि आईपीएल का मैच तो यहाँ पर हो रहा है, मान लीजिए मुंबई के अंदर हो रहा है, और हम में से कोई बैठे हैं गुजरात के अंदर, हम में से कोई बैठे हैं अपने बंगाल के अंदर, और हम में से कोई बैठे हैं असम के अंदर। तो वहां पर ऑलरेडी कुछ और सर्वर्स होंगे जिनके पास पहले वो वीडियो आएगी, उसके बाद वो वीडियो हमारे डिवाइसेस तक स्ट्रीम होकर आ रही होगी। तो इस तरीके का अगर प्रोसेस रहता है उसको कहते हैं कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। तो हमारा जो नियरेस्ट नोड होगा उसी से हम वीडियो मांगेंगे, डायरेक्टली मुंबई वाले नोड से हम वीडियो नहीं मांग रहे होंगे। और इस नियरेस्ट नोड, नियरेस्ट कंप्यूटर को हम एज सर्वर कहते हैं, मतलब कोने पर जो सर्वर होता है हमारे कोने पर वो। अब कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क बहुत सारे होते हैं और मोस्ट कॉमनली यूज जो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं वो है हमारे अमेजॉन का क्लाउड फ्रंट, माइक्रोसॉफ्ट का Azure and Google cloud platform. जो हमारी कंपनीज होती हैं, जैसे आईपीएल को जो भी कंपनी स्ट्रीम करवा रही है या फिर नेटफ्लिक्स जो भी है, वो डिपेंड करता है कि कौन से वाले सीडीएन का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद सीडीएन के थ्रू डायरेक्टली हमारे प्लेयर के पास आ जाते हैं हमारी वीडियो। तो हम यूट्यूब के ऊपर बैठे हैं तो वहां पर हम अपनी वीडियो को देख पाते हैं, अगर हम नेटफ्लिक्स के ऊपर बैठे हैं तो वहां पर हम अपनी वीडियो को देख पाते हैं। तो ये ओवरऑल प्रोसेस है जिसके थ्रू सारी की सारी live streaming and video streaming होती है। अब इसके अलावा कंपनीज कुछ कुछ ऑप्टिमाइजेशंस यूज करती हैं डिपेंडिंग अपॉन कि उनका ट्रैफिक कैसा है। तो नेटफ्लिक्स के लिए हो सकता है उन्हें ऑप्टिमाइज करना पड़े कि लो स्पीड जिन लोगों के पास है वो भी मूवीज देख पाए, और हॉटस्टार के पास एक साथ बहुत सारा ट्रैफिक आता है। जैसे मान लीजिए धोनी बैटिंग करने निकला तो एक साथ बहुत सारे लोग देखेंगे, और अगर कोई प्लेयर आउट हो गया, मान लीजिए विराट कोहली आउट हो गया, तो फिर बहुत ज़्यादा जो ट्रैफिक है वो बहुत जल्दी ड्रॉप भी करेगा। तो ऐसी स्पाइक्स आती है तो उन्हें उस तरीके से ऑप्टिमाइज करना पड़ता है अपने प्लेटफॉर्म को। तो बैक एंड पे काफ़ी ज़्यादा काम हमारे इंजीनियर्स कर रहे होते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारी online streaming and video streaming काम करती है। इसके अलावा अगर डिटेल में किसी और टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए या कोई और ऐसा एवरीडे फिनोमिना है जो शायद टेक्नोलॉजी से होता है और जिसके बारे में हमें और जानना है, तो उसके बारे में आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.